नमस्कार दोस्तों मैं किद्वी सुकर्मा आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल डीवी आनलाइन इस्टी में स्वागत करता हूँ दोस्तों हर रोज की तरह आज फिर से हमने आरर वे एंटी पेशी के 11 अपरेल 2016 के थर्ड शिप्ट का पेपर लिया है तो दोस्तों इसमें जितने भी मैत के कुईशन आए हुए होंगे उन सभी मैत के कुईशनों को हम लोग बहुत ही इजली तरीके सहल करना सीखेंगे और दोस्तों अगर आप RRB NTPC और RRC GroupD की तयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस सीरीज से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा और हाँ दोस्तों अगर आपको इस सीरीज हमारी पसंद आ रही है तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों में ज्यादा ज्यादा सेर करिएगा और हाँ दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर बिलगंटी जरूर दबाईएगा दोस्तों अगर आपके कोई क्यूरी हो तो आप अपनी क्यूरी को मुझ तक पहुँचा दीजिएगा और दोस्तों आप अपनी क्योरी को मुझतक पहुचाने के लिए आप हमारे WhatsApp ग्रूप और Telegram ग्रूप से जड़ो जुड़िएगा इन सभी का description में आपको लिंक मिल जाएगा तो दोस्तों आप ग्रूप से जुड़ करके आप अपनी क्योरी मुझतक पहुचा सकते हैं तो चलिए दोस्तों हर उची तरह हम लोग आज देखते हैं आज का अपना पहला question तो दोस्तों यह दिया गया है 19,170 divided 54 divided 5 की गढ़ना करना है तो दोस्तों इसको simplify करना है तो यह 2170 अपन में दोस्तों यह 54 हो जाएगा और यह भी अपन में आज आजाएगा तो दोस्तों गर इसको हम कट करदें तो finally Divine हम नौ से कट करदें तो 9шषड चौन हो जाएगा दोस्तों नौ दूना, 18, एक बचा दोस्तों, यहां पर 11 हो गया, 9-1, 9-9, दो बचा, 9-3, 27, 10, अब दोस्तों, अगर इसको हम इनका मल्टिप्लाइ करेंगेंगे, दोस्तों, कितना हो जाएगा, हमारा फाइनली यह आ जाएगा, हमारा, यहां पर आ जाएगा, 21-30, बटे, दोस्तों, इनका और इनका जब हम मल्टिप्लाइ करेंगों दोस्तों कितना हो जाएगा 30 तो यह 0C0 प्लस 3K का मान ग्याद करना है तो दोस्तों यहाँ पे के की वैलू माइनस 3 दी गए तो यहाँ पे हमने माइनस 3 की पावर 3 रख दिया और दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा माइनस का 27 दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा माइनस का 27 और 9 अड़ हो जाएगे तो माइनस का दोस्तों हमारा 36 हो जाएगा अब दोस के 25% तक धोखा देता है तो उसका पुल लाव प्रतिसत ग्याद कीजिए तो दोस्तों यहां पे जब इस प्रकार कोईशन आ जाता है तो हम एक सिंपल सा फार्मुला ध्यान रखते हैं दोस्तों यहां पे होता है ए प्लस बी प्लस ए इंटू बी अपान का 100 दोस्तों यह हमारा फार्मुला गहें हुता है और इस फार्मुले सांवह पूट कर दोस्तों हमारा finally यह हो जाएगा अब दोस्तों इनको जो आइड करेंगे तो 56.25 यानि कि 56.25 हमारे इसका right answer हो जाएगा option number B हो जाएगा दोस्तों next question दोस्तों हमारा ये रहा दोस्तों इस question में दिया गया है sin x minus 6 x की value हमको निकालना है दिया गया है cot x का value 5 बटे 12 तो अगर दोस्तों हम यहाँ पे एक triangle ड्रा कर लें और दोस्तों इसका नाम करन कर लें A B और ये C तो दोस्तों ये cot x बराबर दिया गया है 5 बटे 12 तो इसका अगर हम देखें तो दोस्तों होता है आधार बटे लंब तो दोस्तों जानते है cot बराबर क्या होता है दोस्तों आधार बटे लंब होता है तो अब 169 हो जाएगा 169 हमारा finally कितना बन जाएगा दोस्तों 13 बन जाएगा तो अब दोस्तों यहाँ पर हमको sin x कमान निकालना है तो sin x पराबर दोस्तों हम जानते हैं क्या होता है लंब बटे करण होता है तो दोस्तों यहाँ पर हमको लंब पता है 12 और कण पता है हमको दोस्तों 13 तो अब दोस्तों अगर यहाँ पर हम value put कर दें directly sin x minus का 6x दोस्तों तो यहाँ पर sin x कमान हम जानते हैं क्या हो जाएगा यहाँ पर लंब बटे कण यानि की 12 बटे 13 दोस्तों हो जाएगा 12 बटे 13 हो जाएगा दोस्तों 13 बटे 5 बन जाएगा हमारा यह 13 बटे 5 तो अब दोस्तों करें को हम solve करें तो 13 और 5 का एल से हम आ गया 65 दोस्तों अब यहाँ पर हो जाएगा 12 पन साथ दोस्तों 13 तेरा हम होता है 169 169 सम 60 माइनस कर देंगा दोस्तों यहाँ बचिएगा एक डाटा के सिट का प्रसरण 81 है तो डाटा का मानक विचलन गयाद कीजिए तो दोस्तों मानक विचलन इसका कितना हो जाएगा 9 हमारा इसका राइट एंसर हो जाएगा एपसन नमबर B दोस्तों कैसे तो दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पे विचलन का square बराबर होता है दोस्तों प्रसराण बराबर दोस्तों मारे यह formula होता है तब दोस्तों यहां पर हमको प्रसराण दिया गया है एक्क्यासी और तो दोस्तों अब हम विचलन बराबर अगर निकालें यह हमारा under root में हो जाएगा तो अब यह हमारा finally 9 आ जाएगा तो दोस्तों इसका हमारा विचलन कितना आ गया option number 9 दोस्तों option number B यह निसका 9 हमारा right answer हो जाएगा next question दोस्तों हमारा यह रहा दोस्तों यहाँ पे दिया गया है sin A बराबर 4 बटे 5 sin B बराबर 5 बटे 13 तो sin A प्लस B का मान निकालना है तो दोस्तों हम जानते है sin A प्लस B का फार्मूला यह होता है sin A into दोस्तों cos B plus दोस्तों cos A into sin B दोस्तों यह हमारा फार्मूला होता है अब दोस्तों यहाँ पे हमको sin A और sin B की value दी गई है sin A और sin B की value दी गई है तो दोस्तों कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हमें एक डाइग्राम ड्रा कर लें दोस्तों, अब हम जानते हैं, साइन थीटा बराबर दोस्तों क्या होता है, लंब बटे कर्ण, तो दोस्तों लंब हमको दिया गया है, चार कर्ण दिया गया है, दोस्तों पांच, तो ये आधा दोस्तों तो कॉस बराबर फार्मला हो जाएगा दोस्तों हमारा आधार बटे कर्ण तो दोस्तों आधार हमको यहां पे दिया गया है तीन और कर्ण दोस्तों दिया गया है पांच तो हमारा यह कॉस एक कमान निकलाया अब अगर दोस्तों ऐसे ही हम यह जो sign b कमान दिया गया तो हम फिर एक table ड्रा कर लिए दोस्तों यहाँ पर table क्या दोस्तों यहाँ पर triangle अगर हमने ड्रा कर लिया और यहाँ पर दोस्तों हम जानते है sign b तो sign b का जानते है लंब बटे कंड होता दोस्तों तो लंब दोस्तों यहाँ पे 5 दिया गया और कंड दिया गया है दोस्तों हमारा 13 तो हमको आधार निकालना है दोस्तों तो हम 169 से दोस्तों क्या करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हम जानते हैं कंड का स्कॉर बराबर होता है का लंब का स्कुर्स का आधार का स्कुर्व तो दोस्तों कन लोगा धार निकालें पर वहांपे कॉस B का तो दोस्तों कॉस B की वेलू हमारी बन जाएगी हम जानते हैं कॉस B बराबर क्या होता है आधार बटे कर दोस्तों आधार हमको दिया गया है 12 और कर दोस्तों को दिया गया है 13 तो दोस्तों कॉस B कमान हमने निकाल लिया 12 बटे 13 अब दोस्तों इस फार्मूले में हमक तो हमने 12 बटे 13 पूट कर दिया प्लस लगा दिया कॉस ए तो कॉस ए कमान दोस्तों हमको पता है 3 बटे 5 इंटो साइन भी साइन भी का दोस्तों यहां पे दिया गया है 5 बटे 13 हमने 5 बटे 13 रख दिया दोस्तों अब अगर दोस्तों यह 5 से यह 5 हमारा कैंसिल कर दें और दोस्तों यहाँ पे जो हमारा दिया गए इसको सॉल कर लेंगे यह हमारा नहीं कैंसिल उट हो रहा तो 12, 4, 48 हो जाएगा दोस्तों और 13, 65 हो जाएगा और दोस्तों फिर यहाँ पे हमारा हो जाएगा का प्लस का हमारा तीन बटे तेरा बचेगा अब दोस्तों यहां पे अगर हम सॉल करें तो 65 हमारा LCM हो जाएगा और यहां पे हमारा 48 रहेगा प्लस का तेरा पचे 65 तो पांच नहीं 15 हो जाएगा अब 48 और 15 अगर हम एड कर दें दोस्तों तो यह 813 हो जाएगा और 41526 हो जाएगा दोस्तों तो 63 65 हमारा इसका right answer हो जाएगा दोस्तों तो aipeto नमबर लेक्षण देखे हैं दो स्वेक्षण नेस्ट कीशन हमारा यह दिया गया 29 को binary में बदल ये तो दोस्तों 29 हमारी एक संख्या दी गई इसको binary में convert करेंगे तो दोस्तों binary में convert करने का तरीका आप देख लीजिए कैसे करते हैं 59 को हम 22 ही काटेंगे और जो सेश बच जाएगा तो हम साइड में लिख लिए अगर सेश नहीं बचता है दोस्तों तो साइड में 0 लिख लेंगे अगर दोस्तों इसको 2 से कट करें तो यह थो हमारा एक तो हमारा एक झाह export करेंगो' अब दोस्तों इसको हम दोसे फिर कट करेंगे दोस्ता 14 दोस्तों पूरा-पूरा कट गया तो हमारा सेस्वल कुछ नहीं बचा दोस्तों ने 0 रख दिया फिर दोस्तों इसको हम दोसे कट करेंगे तो 2-3-6 दोस्तों हमारा एक सेस्वल बचा तो एक हम यहां पर लिख देंगे दोस्तों क्या जाएगा 11101 तो दोस्तों इसका binary हमारा क्या बन जाएगा 11101 तो दोस्तों इसका option number हमारा c right हो रहा है 11101 तो I hope दोस्तों आपको ये video पसंद आ रही होगी तो next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा ये रहा 198 रुपए को 2 अनपाथ, 3 अनपाथ, 5 अनपाथ, 8 में विभाजित किया जाए तो रुपए उनके सम्मंधित अनपाथ में होंगे तो दोस्तों 198 रुपए को हमको इस अनपाथ में बाटना है तो दोस्तों क्या करेंगे इन सभी का योग 198 के equal कर देंगे तो दोस्तों करें इन सब करें तीन दो पांच पांच दस आठ अठारा हो जाएगा दोस्तों तो अठारा बराबर हो जाएगा दोस्तों 198 तो अब अगर दोस्तों इसको हम कट करें तो एक बराबर आ जाएगा अठारे करने मठारा अठारे करने मठारा दोस्तों तो एक बराबर दोस्तों कितना आ गया ग्यारा तो जब एक बराबर ग्यारा है दोस्तों तो दो बराबर कितना हो जाएगा हमारा 22 हो जाएगा तीन बराबर दोस्तों 33 हो जाएगा पांच बराबर दोस्तों 55 हो जाएगा और आठ बराबर दोस्तों 88 हो जाएगा तो 22, 33, 55, 88 दोस्तों आफसर नमबर हमको स्थी मैच कर रहा है यानिकि स्थी हमारे इसका right answer हो जाएगा next question दोस्तों मारा ये रहा इस question में दोस्तों दिया गए रहा है नीचे दिये गए दो graph में से एक कुछ वर्सों में company द्वारा असंसाधित समागरी को खरीदने के लिए निवेश की गई रासी को दरसाता है लाक रुपेयों में और दूसरा कुछ वर्सों में company द्वारा बेचे गए संसाधित माल के मूलियों को लाक रुपेया में प्रदर्सित करता है तो दोस्तों यहाँ पर लिखा है amount invested तो यहाँ पर दोस्तों यह जो हमारी सार्णी दी गई है यह हमारा असंसाधित समागरी को खरीदने के लिए परियोग की जाती है और दूसरी जो एक company दी गई है दोस्तों यहाँ पर value of sales यह हमारी बेचे गए संसाधित मालियों के सूची बताई गई है तो अब दोस्तों इससे related हमारा question दिया गया है कि 1999 में संसाधित माल की बिक्री का मूल वर्स 1997-1998 और 99 में असंसाधित समागरी में निवेश की गई राश के कुल योग का लगभग क्या प्रतिसत था तो अगर दोस्तों हम यहां पे देखे हमारा दिया गया 1999 में संसाधित माल की बिक्री हम देखे तो दोस्तों कितनी हो गई है 1999 में यह माल की बित्री वाला कितना है दोस्तों यह value हमको 600 यहां पे पता है अब दोस्तों अगर यह आगे दिया गया 1997, 98 और 99 में असंसाधित सामागरी में निवेश की गई राश तो दोस्तों अगर हम 97, 98 और 99 में देखें ये हमारी दी गई है अनसनसाधित समागरी की ये टेबल दी गई है तो दोस्तों को 97, 98 और 99 तो ये value हमको यहाँ पे put कर लेनी है तो 97 में value दी गई है दोस्तों 375 दी गई है 98 में दोस्तों हमारा 330 दिया गया और 99 में दोस्तों 525 दिया गया है अब अगर दोस्तों इन सब को हम add कर दें तो finally दोस्तों इनका add आ जाएगा हमारा 3-3-6-6-5-11-11-12-12-12-13 दोस्तों इसका हमारा total योग आ जाएगा तो अब हम question में कहा गया है निमेश की गई जासे कुल योग का लगभग क्या प्रतिस्थ है तो इस total योग का 1230 के total योग का माना X प्रतिस्थ है दोस्तों कौन ये जो बिक्री वाला था हमारा 600 अब अगर दोस्तों लगभग में इसका हमको answer निकालना है दोस्तों तो हम क्या कर लें इसको तो यह हमने अगर दोस्तों रख लिया बारा सो तीस और यहां पर एक्स अपान दोस्तों क्या कर दिया हमने हंड्रेड कर दिया बराबर दोस्तों हमारा यह 600 हमारा जो दिया गया हमने वो रख दिया अब अगर दोस्तों इसको हम ऐसा कर लें यह लगभग में हमको वैलूप च जाएगा अब दोस्तों हम यहां से यह तो-स इसमेहरा हुजाएगा बारह अगर दोस्तों कट कर दें तो यह हमारा 6 दूनाबार है यानि कि आ जाएगा हमारा 100 अपान का दोस्तों तो अब दोस्तों इसको अगर हम और सॉल करें तो सम्थिंग आ जाएगा हमारा 50% अगर हम कट कर देंगे दोस्तों दोसे इसको तो 50% हमारा आ जाएगा दोसे इसका सेम वही कोईशन दिया गया है दोस्तों यहां पर प्रस्न हमारा चेंज है प्रस्न में क्या दिया गया है दी गई अवधि के दवरान असन साधित समागरी में निवेश की गई आवसत रासी तो दोस्तों असन साधित समागरी तो दोस्तों असन साधित समागरी हमारी यह हो जा यह बिक्री वाला मूल इनको भी सबको आइड करके इसका उस्त मूल के बीच में अंतर क्या था दोस्तों को इनका डिफरेंट निकालना है तो दोस्तों अगर इन सभी वैलू को हम एड कर दें तो आइड करने पे दोस्तों हमारा यह आ जाएगा हमारा तो अगर दोस्तों को एड़ करें तो हमारा यह फाइनली आ जाएगा 1995 हमारा आ जाएगा 1995 टोटल इन सारी वैलूओं को एड़ करने पर दोस्तों हमारा के आ जाएगा 1995 अब कितनी मतलब संख्या है दोस्तों तो 6 का हम यहां पर इवरिज निकालेंगे तो average तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम इसको cut कर दें तो हमारा यह कितनी बार में cut जाएगा दोस्तों यह हमारा cut जाएगा 3332.5 आ जाएगा इसका दोस्तों तो अब दोस्तों अब हम इसको निकालने आएसे इन सभी का योग निकालने अगर दोस्तों इन सबी का इवरे जगर निकाले है तो इसका योग आ जाएगा पहले दोस्तों कितना जाएगा दो में 400 राघले दोस्तों सबीस्ट बचभ कर दें यहां पर दोस्तों हम दोनों कि दो dart 50 अब दोस्तों घटा दे हम तो 0 यहां पर आ गया 5 दोस्तों यहां पर हो जाएगा हमारा 9 से 2 घटाएंगे दोस्तों 7 आ जाएगा यहां पर 10 हो जाएगा और 10 से 3 घटाएंगे दोस्तों फिर 7 आ जाएगा और यहां पर हमारा बस इसी का दोस्तों इसका यही एंसर हो जाएग रितुल एक बस 15% की हानी पर 1870 रुपय में बेचता है उसे 15% लाभ पाने के लिए बसको किस कीमत पर बेचना चाहिए है तो दोस्तों 15% की हानी पर बसको 1870 रुपय बेचता है तो 1870 रुपय में बेचा CP हमको निकालना है वो भी 15% के हान पर तो 85 अपांथ दोस्तों कितना हो जाएगा हमारा 100 अब अगर दोस्तों इसको हम कट कर दें तो ये हमारा 17 से कट जाएगा 17, 85, 85 दोस्तों 17, 97, 17, 97, 11, 10 ये 110 आजाएगा अब और दोस्तों को पांच से कट कर दें तो दोस्तों मारा 5-दूनद 10र 5-दूनद 10 हो जाएगा अब cross multiply कर देंगे तो CP हमारा दोस्तों आजएगा 2200 आजएगा हमारा इसका CP दोस्तों को पता चल गया कितना है ? 2200 अब जब दोस्तों को CP पता है हमारा 2200 दिया गया है तो अब दोस्तों हमको निकालना है, उसे 15% लाब पाने के लिए, बसको किस कीमत पर मेंशन होगा, अब SP हमको निकालना है, CP हमको मालुम पढ़ गया है, दोस्तों कितना 2200 है, 15% लाब कमाना है दोस्तों, तो 115 हो जाएगा, अपान 200 हो जाएगा, तो अब यह double zero से double zero cancel हो गया दोस्तों अब 22 और यह हमारा 115 का multiply करना है तो दोस्तों अब हम अगर इसको ऐसा लिख लिए 115 multiply 11 multiply 2 दोस्तों तो 11 का अगर इसमें हम multiply यानि 22 ही हमने दोस्तों लिख दिया आप 11 से multiply कराने का तरीका मैं आपको बताना चाहता हूं इसलिए मैंने 11 multiply 2 लिख दिया तो 11 से जब किसी संख्या multiply किया जाता है दोस्तों तो यह 5 हमने सेम रख लिया अब 5 और इसके इन दोनों संख्याओं और 29 2012 13 हो जाएगा 22 24 15 हो जाएगा और यहां भेंगे दोस्तों दौब द्वव का दीख थो करेंगा और इसका सब्तर निटतरी simply रखते हैं दोस्तों next question हमारा ये रहा अब इस question में दोस्तों दिया गया है P का अर्थ है से गुणा करना T का अर्थ है से घटाना M का अर्थ है को जोड को जोडा गया और B का अर्थ है से विभाजित किया गया तो निमलिकित का मूल ले बताईए तो दोस्तों 28 B तो B का अर्थ है दोस्तों यहाँ पर क्या है B का अर्थ है से विभाजित करना तो यानि भाग का सिंबल बनेगा दोस्तों यहाँ पर हमने रिख दिया 7 और P का अर्थ है दोस्तों P का अर्था से गुणा करना तो हमने गुणा का सेंबल कर दिया दोस्तों और आगे 8 लिख दिया अब आगे दोस्तों दिया गया T का अर्था से घटाया तो हमने घटा दिया और यहाँ पर लिख दिया हमने 6 और M, M का दोस्तों वैलू दिया गया M का अर्था को जोड़ा गया माइनस 6 प्लस का 4 अब दोस्तों प्लस हाल करते हैं गुरा के बाद तो 32 चार 36 हो जाएगा माइनस 6 दोस्तों अब फाइनली हमारे यहां दोस्तों 6 माइनस हो जाएगा तो दोस्तों यहां पे हमारे कितना बचेगा की वीडियो बनाई है। आप जाकर के playlist में देख लीजियागा उसका इक अलग से मैंने ड्रटेज की playlist बनाई है वहां से आप इस वीडियो को देख लीजिये आव आपको बड़े से बड़ा आप लोग और OH一 और OH क्रम को उस में देखने के बाद हल कर ले जाएंगे। तो दोस्तों इसमें दिया गया है आरोही क्रम तो सबसे परले मैं आपको बता दूं आरोही क्रम होता है चोटे से बड़े की और निकालते हैं दोस्तों इन समेरेंगे ऑगए और इन दोनों का डिएट्ट धीरेंट भीन भीन होता टो जो अंटर इनका आता हुई इस अंटर का हम्-स bonकि संक्या में भाग्त देते हैं तो 5 का भाग में भींट मत regulating का भाग मिलेंगे द्यूंगे वी तो हमारmeeं यहां पर भांदे लेते है 3 x 3 और यहाँ पर दोस्तों हमारा 5 था है यह दोस्तों हमारी बालू 5 है तो अब जब रहा हम यह ठीन का भाग 5 में देंगे तो हमारे दोस्तों 1 आएगा 9 Wert लगा दिया और यहाँ पर सा कतव दोस्तों तीश्यंगंगा 11.66 दोस्तों हम 11 में देंगे तो दोस्तों आज आगा पांच दूना 10 पांच दूना 10 तो अब दोस्तों इनको क्या करना है आरो ही क्रम में सजाना है तो अब जो दोस्तों जो इनका अंतर आया इसी अंतर को देख करके हम छोटा बड़ा सेट करेंगे तो आरो ही क्रम दोस्तों क्य रहा है मारा यह 2.2 यानि कि 11 वाली संख्या हो जाएगी यह अफिर लाश्ट हमारा 19 यानि कि आप से नमर दोस्तों इसका सी राइट हो रहा है मारा नेस्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेस्ट कुशन हमारा यह रहा एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई 26 सेंटीमीटर तो वर्ग की भुजा सेंटीमीटर में ग्याद कीजिए तो दोस्तों वर्ग का विकर्ण मतलब हमको दिया गया है तो वर्ग की भुजा हमको सेंटीमीटर में ग्याद करनी है तो दोस्तों हम जानते हैं वर्ग का विकर्ण का फार्मूला यह होता है वर्ग का विखर्ण बराबर दोस्तों फार्मूला हमारा यह होगा अंडर रूट टू इंटू भुजा तो दोस्तों को वर्ग का विखर्ण यहां पर दिया गया 26 हमने 26 रख दिया दोस्तों और यहां पर अंडर रूट टू इंटू भुजा हमने भु कर दिया तो इससी-फाइनली बन जाएग हमारे 26 अंडरa2 अपान டू तो दोस्तों तो से हमारे 26 कट जाएगा तो यहापे 13 आजाएगा तो फाइनली दोस्तों हमारा आजाएगा तेरा एंडर रोत दो, तो इसका आपजसर नमबर दोस्तों, क्या राइट हो झाएगा, ए रायट हो जाएगा, दोस्तों, 다음 धेखते हो, दोस्तों, नेश्ठ कुष्शन नमारा ये रहा, यहाँ पर दिया गया है दोस्तों यहाँ पर लेस दिन का अर्थ है घटाना ग्रेटर दिन का अर्थ है जोड़ना ग्रेटर दिन का अर्थ है जोड़ना और लेस दिन का अर्थ दिया गया थै यहाँ पर घटाना इक्वल का अर्थ है से गुणा करना और डालर का अर्थ है दोस जोड़ना तो दोस्तों हमने यहां पर जोड़ दिया आगे क्याशी लिख दिया और यहां पर डॉलर का अर्थ है दोस्तों विभाजित करना तो हमने यहां विभाजित कर दिया नौ लिख दिया और लेस दिन का अर्थ है दोस्तों घटाना हमने 6 लिख दिया अब उनको इसकी value find out करनी है दोस्तों तो यहाँ पर 27 हम रख दिया 9 का जब divide इसमें करेंगे दोस्तों तो 9 ही आ जाएगा और minus का 6 अफसर 29 दोस्तों जुड़ जाएगा हमारा यह हो जाएगा 36 minus 6 दोस्तों कितना आ गया हमारा 30 आफसर नंबर दोस्तों उसका बी राइट हो जाएगा next question दोस्तों हमारा यह रहा सिवांगी एक स्थान से चल कर उसी स्थान पर वाहन से वापस आने में 6 घंटे 15 मिर्ट का समय लेती है वह चलते हुए दोनों और की दूरी 7 घंटे 25 तो उसे दोनों और वाहन से वापस आने में लगने वाला समय हमको बताना है तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया सिवांगी एक स्थान से चल कर तो दोस्तों वाक हमने चलने वाले को डबलू पस प्रदाश्ट कर लिया यह वाक उसी स्थान पर वाहन से वापस आने में वाहन से इस बार वापस आने में दोस्तों तो विहाईकल हमने आने की यानि वी से इसको वाहन वाले को हमने वी से डिनोड कर लिया आने में दोस्तों उसको पुल समय कितना लगता 6 गंटे 15 मिनट तो दोस्तों 6 गंटे 15 मिनट को दोस् फिस्ट Бटे हमाला फ्रेका श्राव जाएगा अब दोस्तों आँए कंड में 25 मृट को हम दोस्तों साट गंटा स्क्ãoाइब और सिMPLIFY करें तो तुढ़राबरा धननतwe जाएगा दोस्तों 31 बटे 4 तो एक डबलू बराबर आगर जाएगा दोस्तों 31 बटे 8 आ जाएगा तो दोस्तों क्या जाएगा हमारा 31 बटे 8 आ गया हमारा तो अब डबलू को वैलू हमने क्या निकाला 31 बटे 8 दोस्तों यहां पर डबलू को वैलू हमने रख दिया 31 बटे 8 दिया तो यहां पर हमने लग दिया 31 बटे 8 प्लस वी बराबर हमारा दिया गया है दोस्तों 25 बटे 4 तो अब दोस्तों कर वी की वैलू फाइंड आउट कर लें तो यह 25 बटे चार माइनस कर यह 31 बटे 8 तो और इसको वर सॉल करें दोस्तों यहां पर 8 हमारा ल्चेम हो जाएगा तो चार दूना 8 तो 25 दूना 50 हो जाएगा माइनस का दोस्तों यहां पर 31 ही रहेगा अब 50 से दोस्तों अगर हमारा 31 घटाएंगे तो कितना बचेगा हमारा यहां पर दोस् निकाल लिया दोस्तों अब कुछा क्या गया था दोस्तों कुछा गया उसे दोनों और से वाहन से वापस आने में लगने वाला समय तो दोस्तों यहां पे जब दोनों और से आगा तो यहां पे हम दो का मल्टिप्लाई कर देंगे जब दो का मल्टिप्लाई दोनों साइड में करेंगे दोस्तों तो यहां पे टू और यहां भी हमारा टू भी बन जाएगा तो दोस्तों यह हमारा कट जाएगा तो यहां पे फोर आ जाएगा फाइनली दोस्तों यह उननीस बटे चार आ जाएगा तो अब दोस्तों जब उननीस बटे चार को हम चार का भाग जब 19 में देंगे दोस्तों तो इधर देख लेते हैं 19 बटे 4 तो दोस्तों चार का भाग जब 19 में देंगे तो चार चौक सोला तो दोस्तों चार घंटा आ गया और सोला बचा दोस्तों यहां पर कितना तीन बटे दोस्तों कितना चार इतना मिनट तो अब दोस्तों यह जो मिनट दिया गया है इसको अगर मिनट उसमें इतना घंटा दोस्तों आई यह घंटा इसको लिखा जाएगा या न चार गंटे बारा मिनट तो आई होब दोस्तों आपको यह कुशन समझ में आया होगा दोस्तों अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर दोस्तों प्रॉब्लम हो तो आप एक बार वीडियो को बैक करके देख में समप्त कर सकते हैं तो तेजस उसी काम को अकेल अग satisf कितने दिनों में करेगा तो दोस्तों बहुत ही क काम करनेकीक्षवन्ता तो अधार यू से य Latino कर लिया दोस्तों टेजस से दोगनी यह तो तो-लास दो काम करता 18 दिनों में ख revolution करते हैं तो दोनों की चंपता करके की तो अब दोस्तों जब एक दिन में दोनों तीन काम करें चUNG तो आठारा दिनों में काम कतना करे होंगे तो दोस्तों 18 और टीन कीम मल्लिट्प्लाइ कर देंगे तो दोस्तों कितना होगे चไहां to total हमारा कुछ तो अब यहां पे दोस्तो बताया गया है Taliban को कितने दिलों में कर पाएगा तो दोस्तो हम जानते हैं यहां पे ते गारच की चमता कितनी है नहीं है यहां पे solo की चमता दोस्तों यह फ़एग करने मिसा कितने говорит लगेंगे दोस्तों, चौन ही दिन लगेंगे, तो दोस्तों इसका राइट एंसर हो जाएगा, आपसन नंबर बी, नेक्ट कुशन दोस्तों मारा ये रहा, दो मिनट टी सेकेंड का इंटरनेट डाउनलोड बिल अठारा रुपाय है, तो तीन मिनट बीस सेकेंड का बिल कितने रुपाय होगा, एक दसमने इस्तान तक वैलू हमको निकाल नहीं है, तो दोस्तों दो मिनट टी सेकेंड, ऑगर दोस्तों यहाँ पर 2 minute और 30 second को, हम 2 minute 30 second का टोटली बिल कितना दोस्तों दिया गया है? 18 रुप्या दिया गया है. तो दोस्तों 2 minute 30 second को अगर हम totally second बना लें, तो 2 minute में कितने second हो जाएंगे? 120 second, plus 30 second यह हमारे हैं. तो दोस्तों finally हमारा इतना second आ गया, तो इतने सेकंड के लिए हमारे कितना रुपिया है 18 रुपिया दोस्तों दिया गया है तो जब दोस्तों इतना रुपिया दिया गया है तो यानि कि यह तोटल तोटल तोटसों कितना हो जाएगा 1.500 सेकंड का हमको 18 रुपिया दिया गया है तो दोस्तों अगर एक सेकंड का कर दें दोस्तों को कट जाएका हमाहा कट कर देते हैं थो चाहिक से गठ जाएक दोस्तूं 6 में 6 engag 8 दोस्तों हो जाएगा चैंतरी अरो सहए जूर्च रुपीया हमको सअ… निकालना कितना हैğ Kayla diese कन कब यिन कालना है तो तीन मिनट और वी सेखेंट कब यहां हमको निकालनाब दोस्तों हम दोस्तोंuga करें दोस्तों एक स्वस्य सेकंड हो जाएगा एक स्वस्य में चोड़ देंगे दोस्तों तो आजाएगा हमारा 200 सेकेंड तो दोस्तों अब 200 सेकेंड हमारा 200 सेकेंड का हमको निकालना है तो 200 सेकेंड का वैलू हमको find out करना है finally तो दोस्तों जानते हैं एक सेकेंड में इतना तो दोस्तों इस वैलू में हम जो दिया गया है 1 second वराबर दोस्टों दीया गया है 3 upon कर 25 तो इसमें हमको 200 second का चाहिए तो दोस्तों दोनों side में 200 का multiply करदें आब दोस्तों 25 से अगर इसका cut करें तो 25, crypto होता है तो finally दोस्तों हमारा 200 second का value आ गया 8, 3, 4 तो दोस्तों इसका right answer हमारा क्या हो जाएगा आपसर नंबर हमारा A right हो जाएगा आई होब दोस्तों आपको कुशन समझ में आया होगा next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा ये रहा एक बहुच के बाह कोणों का योग पूचा गया है तो दोस्तों बाह कोणों का योग कितना होता बहुच के 360 degree होता इसका आपसर नंबर C right हो जाएगा next question दोस्तों हमारा ये रहा दिया गया है एक आकरति का अधिन करें और निमलिखित सवालों के जवाब दें दोस्तों यहाँ पे दिया गया है आयत साप्ट्वेर करबचारियों को दरसाता है तो दोस्तों आयत हमारा ये है तो यहाँ पे साप्ट्वेर वाले ये साप्ट्वेर के हो गया है अब दोस्तों अगला त्रिकोन ग्रामेड को दरसाता है दोस्तों ये हमारा ग्रामेड का हो गया तो अब दोस्तों आगे देखते हैं बृत पोस्ट ग्रेजवेट को दरसाता है तो यह हमारा post graduate के लिए हो गया आगे दोस्तों देखिया वर्ग P.O. को दरसाता तो यह जो दोस्तों वर्ग है यह हमारा यहीं कि यह वर्ग यह वर्ग दोस्तों किसको दरसाता है P.O. को दरसाता है तो अब दोस्तों यहाँ पे question पूछा गया है सही कथन चुने यहाँ पे हम हमारे ये हैं तो दोस्तों यह बाद सही है है हमारी तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे यहां पर गए गया है तो यानि कि कि हम को option ए दिखर रहा है तो हम ने इसको कर दिया ठीक है नेश्ट देख लेते कोई iso ग्रमÓ्ता कोई भी भी पीयो ग्रमेड नहीं है तो दोस्तों ये तो हमारा सब ग्रामेड लाले हैं तो अगर यह इनको अंदर हो आ गकल के ंदर आ जाता दोस्तों कि यह इतना सरकल आ हमारा ट्रेंगल के बाहर है तो इसका मतलब यह भी गलत हो जाएगा निश्ट है सभी पोस्ट ग्रेजवेट साफ्टेवेर करमचारी हैं तो दोस्तों यह अगर पूरा गोला हमारा सरकल दिया गया है यह हमारा आयत के अंतर गताता तो हमारा राइट होता लेकिन ऐसा नहीं हो तो ऐसा नहीं हो रहा दोस्तों गलत है तो हमारा पहला रांग हो जाएगा निश्ट है कुछ साप्टेवर करमचारी पोस्ट ग्रेजवेट के साथ पीओ भी है कुछ साप्टेवर करमचारी साप्टेवर का करमचारी को कुछ हिस्सा जो है पोस्ट ग्रेजवेट से भी पोस्ट ग्रेजवेट हैं सब्सक्राइब करमचारी पोस्ट ग्रेजवेट हैं तो सब्सक्राइब करमचारी पोस्ट ग्रेजवेट हैं दोस्तों ऐसा नहीं हो रहा है कुछ बाहर जा रहा है तो यह हमारा रांग हो जाएगा सब्सक्राइब करमचारी हैं सब्सक्राइब नेश्ट कृश्वषन हमारा ये रहा निमलिकित में से कौन सा कथन सकते है फिर दोस्तों वही चीज दी दी गई है कृश्वषन में और पूँचा वही गया है तो यहाँ पर धिया गया है सभी ग्रामेर लोग पोस्ट ग्रेजवेट हैं बाहर जा रहा है तो इसलिए हमारा यह पहला आपसनि Channel ओजाएगा कुछ पियो सौप्टिवेर करमचारी है पियो का कुछ हिस्सा ये पियो है पियो का कुछ हिस्सा सौप्टिवेर करमचारी है हाँ सौप्टिवेर करमचारी कुछ है लेकिन ग्रामीर नहीं है तो ग्रामीर यानि त्रिकोंड तो त्रिकोंड के तो अंदर ही आ है दोस्तों तो ये भी हमारा रांग हो जाएगा सभी साप्टेवर करमचारी पियो हैं तो सभी साप्टेवर करमचारी दोस्तों पियो हैं पियो हमारा ये था गलत है दोस्तों सभी साप्टेवर करमचारी में इतना ये सब साप्टेवर का भाग हमारा इसमें पियो में नहीं आ रहा है दोस्त पेट्फर qualify करना दोस्तों यहाँ पे हमने 55 और दोस्तों यहां अब दोस्तों अगर हम इसको सॉल करें तो यहां पे हमारा यह हमने पॉइंट कट किया और यहां पे हमने एक जिरो बना लिया दोस्तों और यह का भी हमारा पॉइंट ठाट गया तो यह हमारा पॉइंट बराबर हो गया और दोस्तों यह पॉइंट हटा करके हमने यहां पे द हो पना 45 दोस्तों अगर स्कॉर पांच से कट करें दोस्तों यहां पर 11 आ जाएगा तो 11 और 9 का मल्टिप्लाइब कर देंगे तो निन्यान भी आ जाएगा दोस्तों और यहां भी बचिएगा हमारा 1000 तो अब दोस्तों अगर तो दोस्तों स Exchange यह पॉंड रख दिए इतना तो दोस्तों हमारा इसका आपसं म्यान रटो जीरो पॉंड पॉंड जीरो 990 जीरो पॉइंट जीरो 999 आपसे नम्मी डुटोस्तों इसका बिरैट हो रहा हमारा हमारा डो यह रहा 27, 18, 85 का HCF ग्याद कीजिए तो दोस्तों मैं HCF निकालने का आपको तरीका बता दूँ कि इन विकल्पों में से जो सबसे बड़ी वैलू हो आप उसको ले करके इन सभी में डिवाइड कर दीजिए अगर सभी से वो वैलू डिवाइड हो जाएगी तो उसका वही HCF हो जाएग नवसे कीम डिवाइगी थो तो आउर दोस्तों अगर हम लें 18 तो 18 से हमारा साची कट नहीं पाएघने टो सबसे बड़ा हमने लिए अठारे तो 11 तो A हो जाएगा तो next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा ये रहा का LCM ग्याद कीजिए दोस्तों LCM निकालने की तरीका जब कभी भी इस परकार का जाए दोस्तों तो हम करते क्या है uns का लासा लेते हैं और हर का मासा लेते हैं दोस्तों और यहां पर 20 फिर हां पर 4 दोस्तों फिर हां पर 8 अगर सब क्राइब कर लें और इनकों का थी yıl हो जाएगा तो दोस्तों अगर 3x2 match कर दोस्तों हमने 3x2 लिख लिया और 1x5 हो जाएगा दोस्तों तो हमने 1x5 ले लिया तो 8x4 इन का दोस्तों LCM उपर अंस में कितना आ जाएगा 40 आ जाएगा और हर का हर का दोस्तों HCF निकालना होता है दोस्तों आपको बता दूँ जब कभी भी अंस मतलब बटे में संख्यादी हो और उसका लासा निकालना हो तो अंस का लासा निकाला जाता है हर का मासा निकाला जाता है अगर दोस्तों इसी का मासा पूछा होता तो हम अंस का मासा निकालते हर का लासा निकालते दोस्तों यह पर लासा पूछा गया था तो हमने लासा निकाल लिया नहीं कि LCM निकाल लिया दोस्तों अंस का 40 हो गया और हर का मासा निकालेंगे तो मासा दोस्तों यानि HCF हो जाएगा हमारा 10 तो दोस्तों यह 00 कर गया finally कितना हमारा answer आजाएगा option number D यानि कि 4 हमारे इसका right answer हो जाएगा next question दोस्तों देखते है next question हमारा यह रहा दोस्तों यहाँ पे यह जो value दी गई है हमको यहाँ पे x की value find करनी है तो दोस्तों यहाँ पे हम करेंगे क्या अब दोस्तों यहाँ पे दिया गया प्रत्म 10 प्राक्रतिक संख्याओं का माद्धिक ज्याद किजीए तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ इन क्वेशनों को हल करने के बहुत सिंपल मैथिड होता है जब कभी भी प्रथम सब्द लगा दिया जाए आप ध्यान दीजेगा जब कभी भी प्रथम सब्द लगा दिया जाए और कह दिया जाए प्रथम 10 प्राक्टिक संख्याओं का या दोस्तों और कोई संख्याओं का है देख प्रथम 15 संख्याओं का ऐसे करके तो अगर 10 संख्याओं का यानि 10 जो दिया गया है दोस्तों यह हमारा even number है नहीं के sum तो दोस्तों अगर sum संख्या दी जाएं तो उसमें हम क्या करते हैं एक जोड़ करके 2 का भाग दे देते हैं तो दोस्तों कितना हो जाएगा 11 बटे 2 तो इसका finally आ जाएगा 5.5 आ जाएगा तो दोस्तों इसका option number क्या right होगा option number B right हो जाएगा अब दोस्तों इसी में में एक चीज और आपको बता दूँ अगर इसी में कभी भी आपका यहां पे दे दिया जाए प्रथम 9 पदों का अगर दे दिया जाए प्रथम 9 पदों का प्राक्तिस संख्याओं का माध्य गयात कीजिए दोस्तों तो यह 9 हमारा विसम संख्याएं हैं तो जो अगर 9 संख्याओं को दोस्तों दिया होता तो 9 हमारा विसम संख्याओं तो विसम संख्याओं में जितना कहता है उतने को करके 2 का भाग दे देते हैं दोस्तों तो 4.5 हो जाएगा दोस्तों तो दोस्तों आपको जी बाते समझ में आई होंगी एक बार मां फिर से रिपीट कर दूँ जब कभी भी प्रथम कितनी भी संख्याओं का प्राक्तिक संख्याओं का अगर माध्य पूछे तो प्रथम सब्द लगा हो प्राक्तिक संख्याओं बोली गई हो अगर सम संख्याओं लिख लिया और यहां पर जो हमारा नौ लिखा है 9999 दोस्तों इतना हमने लिख लिया तो नौन जार नो सो निन नेन वे ही आजाए गा अगर दोस्तों अब इसका मल्टिप्लाई कर दें तो 3 3 5 time हमने लिग दिया दोस्तों और दोस्तों कितने time zero तो 4 time zero हमने 4 time zero लगा दिया और minus का दोस्तों हमारा हो जाएगा 5 time हमारा 3 अब दोस्तों अगर इनकों घटा दें तो दोस्तों घटाने के लिए हम क्या करेंगे 5 time 3 हमने लिग दिया और 4 टाइम हमने 0 लिग दिया और यहां पे अब घटाएंगे दोस्तों तो दोस्तों अगर घटाएंगे तो 10 हो जाएगा 10 से 3 घटाएंगे दोस्तों यहां पे आ जाएगा 7 यहां पे 9 से 3 घटाएंगे 6 यहां पे 6 यहां पे 6 यहां पे 6 दोस्तों और दोस्तों 33 32 96 67 तो दोस्तों आपसंन नमघर देखते हैं तो दोस्तों नियुक्त नियुक्त दोस्तों जब कभी भी मर्दिका निकालनी हो तो मैंने आपको पिछली वीडियो को या तो आरो ही क्रम में या फिर औरो ही क्रम में बेवस्थित कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर हम इस सीरीज को आरो ही क्रम में रखते हैं तो आरो ही क्रम दोस्तों क्या होता चोटे से बड़े की और तो दोस्तों में इसको चोटे से बड़े की और रखेंगा सबसे चोट 3 x 9 लिख लिया और दोस्तों उसके बाद हमारा 10 दिया गया है और फिर 12 दिया गया है मध्धिका निकालनी है दोस्तों मध्धिका आप कैसे निकालते हैं इसके पता है 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 पद हैं दोस्तों तो 10 पदों में हम क्या करेंगे तो दोस्तों 4 पद हमने इधर से कट कर दिये और दोस्तों 4 पद हमने इधर से कट कर दिये बीच में जो 2 पद बचे हैं दोस्तों इन दोनों का योग करके 2 कडिवाइड कर देंगे तो दोस्तों जब 7 और 9 को add करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा 16 बटे दोस्तों फाइनली हमारे इसका मात दी कितना आ जाएगा 8 आ जाएगा तो आपसन नमबर दोस्तों इसका b right हो जाएगा next question दोस्तों हमारा ये रहा गड़ना करना है इसको हमको simplify बनाना है दोस्तों तो यहाँ पर दिया गया 5886 5886 अपान में आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर 654 माइनस को दोस्तों कितना दिया गया है 3 तो दोस्तों यहाँ पर यह जो दिया गया था 8 लिखा हुआ है अब अगर दोस्तों इसको हम कट करें तो यह दोस्तों हमारा कितनी टाइम में कट जाएगा हमारा तो दोस्तों अगर इसको हम नौ से अगर कट करते हैं दोस्तों तो नौ से कट करने का हमारा तरीका क्या होता है सभी का योग करके अगर 9 से कटता है तो हमारे कटेगा 6-4-10-15 दोस्तों नहीं कटेगा हम दोस्तों इसको 2 से ही कट कर देते हैं पहले तो दोस्तों दोसे अगर कट करेंगे तो यहाँ जाएगा 2-3-6-2-2-4-2-14 हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों 2-2-4-2-8-2-4-8-2-3-6 आजाएगा दोस्तों दोस्तों बी राइट हो जाएगा नेश्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेश्ट कुशन हमारा यह रहा दोस्तों यहाँ पर दिया गया एक वस्तु को आठ पर्शंट था अठारा पर्शंट के लाब पर बेचने पर दोनों का विक्रे मुल के बीच का अनुपात निकालना है दोस्तों जब कभी इस परकार को कुश्यों दिया जाये तो जो यह हमको अनुपात निकाल देना है कटकर कर और दो पंचे दस दोने एट आफा रहा दोस्तों फाइनली हमारा अंपात कितना आ आ गया का रेसियो कितना बन गया 54 अनप 1559 यानि कि आपसन नमर दोस्तों के साथ जाएगा हमारा person number a-right हो जाएगा next question कोई दोस्तों के लिए चक्रवर्टित होगा जब तो दोस्तों इसका पूंचा क्या गया था दोस्तों इसका पूंचा क्या गया था दो वर्सों के लिए चक्रवित्य ब्याज क्या होगा दोस्तों यहां यहां पे दिया गया है एक च्छित्र हमारा मान लिया A है दूसर च्छित्र दोस्तों हमारा B है A हमारा 29 मिनिट में खाली करता है दोस्तों 29 मिनिट अब दोस्तों B हमारा जो है 6 मिनिट में खाली करता है अब दोस्तों अगर इनका हम दोनों के LCM ले लें हमारा 174 हो जाएका दोस्तों अब इसका आगर 29 का भाग हम 174 में देंगे दोस्तों याप 6 का डिवाइट जब इ lleब 26 आज जाएगा अब जब d दिवाइड करेंगे तो 35 चो को हमारा होता है 140 तो दोस्तों आगे कितना बचा हमारा 34 बचा तो दोस्तों हमारा हाँ दोस्तों 34 बचा तो 4 सही 34 बटे दोस्तों कितना बन जाएगा 35 तो दोस्तों इसका हमारा कितने देर में खाली होगा इनि कि 4-34-35 समय में खाली हो जाएगा दोस्त इसका अपसर नमबर D-right हो जाएगा नेक्श कुशन दोस्तों नमारा ये रहा राजधाने ट्रेन डिली सहर से सुरू होती है ट्रेन में महिलाओं की संख्या, पुरुसों की संख्या से आधी है, फरीदाबाद सहर में 10 पुरुस ट्रेन से उतर जाते हैं, और 5 महिलाओं ट्रेन में प्रिवेस करती हैं, अब पुरुसों और महिलाओं की संख्या बराबर है, सुरुवात में कितने यात्रियों ने ट्रेन में प्रिवेस किया ऑग्त अच्छा कोशिशन हánt दोस्तों बहुत सिंपल है तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया राजदाने ट्रेन डिल्ली सहर से शुरू होती है ट्रेन में महिलाओं की संख्या पूरसों की संख्या से आधी है तो महिलाओं की संख्या जो है यानि कि मेल और फीमेल तो जो महिलाओं की संख्या होगी यो पूरुसों की संख्या से आधी है तो पूरुस अगर वहां पर हमने माल लिए टू एक्स हैं तो यहां पर यह एक एक्स हो जाएगा महिलाएं दोस्तों इस अंपात में हैं अब कहा गया है फरीदाबाद सहर में से दस पूरुस ट्रेण से उतर जाते हैं तो दस पूरुस दिने पूरुस हमारे टोटाल टू एय Olá телjen यहाँ से दस पूरुस उतर गए हैं दोस्तों डस पूरुस यह उतर जाते किया शुरुवात में कितने यात्रियों ने ट्रेन में प्रिवेस किया तो दोस्तों यहां पर हमाल करें तो टू एक्स माइनस का एक्स और यहां पर दस आ जाएकर 15 हो जाएगा तो दोस्तों एक्स बराबर हमारा कितना जाएगा यहां पर 15 आ गया तो दोस्तों यहां पर हमार हमारे टोटल ब्यक्ति कितने थे पहले टोटल हमारे इन दो नोग जो जो देंगे तो दो-डोएक्स पुरुस थे एक-क्स महिला है तो तो अब पूच्छा क्या गए शुरुवात में कितने यातरियों ने ट्रेंड में प्रिवेस किया तो टोटल हमारे 3x या 3 ने प्रिवेस किया था दोस्तों 3x की जब value निकालेंगे तो 15 ती 45 आ जाएगा हमारे तो इसका right answer क्या हो जाएगा अपसर नमबर दोस्तों इसका c यानि की 45 इसका right answer हो जाएगा क्या हो जाएगा 2x minus का 4 हमारे इसका right answer हो जाएगा अपसर नमर दोस्तों डी नेस्ट कुशन दोस्तों और आज के हमारा अंतिम कुशन होगा दोस्तों इसकुशन दिया गया है स्रीवागीस ने FD में पैसा निवेज किया वह परिपक्यता पर कितनी धन्रास प्राप्त करेगा यादि 4500 रुपए 6 महीने के लिए 20% वार्सी चक्र ब्रद्धी ब्याज की दर पर निवेज किये जाते हैं तथा ब्याज तिमाही चक्र ब्रद्धी होता है तो दोस्तों यहाँ पर समय दिया गया है 6 महीने का लेकिन बाद में बताया गया है कि ब्याज तिमाही देता है तो जो 6 महीने का तिमाही बनाएंगे दोस्तों तो दो तिमाही बन जाएंगी तो हमारी यह निवर्स के टेबल बनेगी दोस्तों अब दोस दोस्तों यहां पर जो हम 25 अब यहां भी हमारा 225 हो जाएеныighspot दोस्तों अब दोसो पचीस का 5% और हम निकाल देंगे दोस्तों पांच का मल्टिप्लाई कर दें दोस्तों 555 हो जाएगा और दोस्तों हमारा पांच दूना दस दो बारा पांच दूना दस एक ग्यारा दोस्तों दो अंक बार दस में रख देंगे तो कितना जाएगा 11.25 अब इस 450 में 11.25 और अड़ हो जाएगा दोस्तों तो 461.25 हो जाएगा दोस्तों अब यह हमारा क्या आ गया CI आ गया है दोस्तों यानि कि compound interest आ गया तो हमको बताना है total कि कितनी धन्रास प्राप्ट करेगा तो दोस्तों अब यह 461.25 रुपई यह था यहाँ पर 25 रुपई यह था तो फाइनली दोस्तों जब इसको हम एड कर देंगे तो 25,1 और यहाँ पर 6,9 और यह 4 तो दोस्तों महाँ आगे 4,961 उप्या 25 फिस 4,961 उप्या 25 फिसा अपसर नमघर दोस्तों बी राइट हो जाएगा हमारा तो I hope दोस्तों आपको या आज का वीडियो हमारा पसंद आया होगा दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों में ज़्यादा श्यादा सेयर करिएगा और हाँ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बिल घंटी जरू दबाईएगा तो आज के लिए इतना ही दोस्तों नेश्ट वीडियो मिलत हैं धन्यवाद